बच्चों, आपको सौ शब्द प्रति मिनट गति का डिक्टेशन दे रहा हूँ। डिक्टेशन में जो भी आउटलाइन फ्रेजेस आ रहे हैं अच्छे बढ़िया एडवांस, वो मैं आपको पहले बता देता हूँ। गैर सरकारी घर बनाएँ और सरकार को डबल कर दें। गैर सरकारी शिक्षण संस्थान, लाइन को टच करके शिक्षण संस्था, काम करने वाले, काम करने वाले, इसको ऐसा भी बना सकते हैं आप, करने वाले और आगे कम काम की बिंदी लगा दें, काम करने वाले। <clears throat> सेवा शर्तों, सेवा के अंदर शर्तों लगा के बहुवचन कर दें, सेवा शर्तों। सुधार के लिए, सुधार के लिए प्रवर समिति, प्रवर समिति सतस। बहस के दौरान, बहस का सब चिन्ह हमारे पास, बहस के दौरान। सरकार के लिए, सरकार बनाएँ और ल निकाल दें, सरकार के लिए। पेश करने के लिए, लाइन को टच करके पेश और डिजाइनिंग करके ल बनाने, पेश करने के लिए। ऐसी दशा में, ऐसी दशा में शैक्षिक संस्था विधेयक, शैक्षिक संस्था विधेयक व से काट दें। अधर झूल में, अधर झूल में आ का डैश लगाया यहाँ और ध को काट दें। गैर सरकारी विद्यालय, गैर सरकारी और वह बना दें, सिर्फ वह बनाना अंग्रेजी का, गैर सरकारी विद्यालय। पिछले लंबे समय से, पिछले का शब्द चिन्ह है, पिछले लंबे समय से आंदोलन कर रहे हैं, आंदोलन का शब्द चिन्ह हमारे पास, आंदोलन कर रहे हैं, डबल कर दें। गैर सरकारी शिक्षक, गैर सरकारी शिक्षक वेतनमान के अनुसार, ये वेतनमान और के अनुसार का डैश लगा दें, ये के लगाया हुआ है, जिन बच्चों को ये आइडिया नहीं हो तो ये ध्यान रखें, के हर डायरेक्शन में घूमेगा, इससे के अनुसार पढ़ना है। कानूनी नियंत्रण, कानूनी नियंत्रण को डबल कर दें और आगे आप बिंदी लगा दें, कानूनी नियंत्रण। गैर वाजिब, गैर वाजिब रखने के लिए सरकार के हाथ में, सरकार हाथ को आधा करें, सरकार के हाथ में। आगे देखें, गैर सरकारी उद्यम, गैर सरकारी और ध से काट दें उद्यम। इस बात पर, इस करने के बाद ब को आधा करें और पर बना दें। शोषण का जरिया, शोषण का जरिया। गैर सरकारी स्तर पर, गैर सरकारी स्तर को बड़ा कर दें तो उसमें पर भी निकल जाएगा। ये एस टी आर लुक को बड़ा करा, एक तो स्तर का चाप होता है और एक स्तर का, और उससे भी बड़ा करने के लिए पर पढ़ने के लिए। चल रही है, चल रही है, ल को डबल करें। संपन्न वर्ग के लोग, संपन्न डार करें, संपन्न वर्ग के लोग, लोगों के हाथ में, लोगों के हाथ को आधा करें, हाथ में। स्कूल और कॉलेज, बहुत बढ़िया आउटलाइन है ये, स्कूल और यहीं से कॉलेज, स्कूल और कॉलेजों के बल पर, के का सब चिन्ह है, बल को डबल कर दें। प्रतियोगी परीक्षाओं, प्रति को आधा करें, ग प्रतियोगी परीक्षाओं। शिक्षा विभाग, शिक्षा और व से काट दें, शिक्षा विभाग। बच्चों ये आपने आउटलाइन देखी अभी। अब इसको मैं डिक्टेशन दे रहा हूँ, डिक्टेशन हम आप लिखें। सौ सब प्रति मिनट गति का डिक्टेशन है ये। Yes start. Rajasthan में गैर सरकारी शिक्षण संस्थाओं के प्रबंध पर नियंत्रण और उनमें काम करने वाले शिक्षकों की सेवा शर्तों में सुधार के लिए जो विधेयक सन 1986 में विधानसभा की प्रवर समिति को सौंपा गया था, वह आज भी उसी के समक्ष विचाराधीन है और जब तक विधेयक विधानसभा से पारित नहीं कर दिया जाता, तब तक गैर सरकारी शिक्षण संस्थाओं में सुधार का कोई भी उपाय शुरू नहीं करने का सरकार का बहाना मिल गया है। बजट सत्र के प्रथम सप्ताह में ही प्रवर समिति का कार्यकाल तीन सप्ताह के लिए बढ़ा दिया गया था, लेकिन बजट पर आम बहस के दौरान सदन में उत्तेजना का जो वातावरण बना और विधानसभा की कार्रवाई जिन हालात में स्थगित की गई थी, उसमें सरकार के लिए तो अवधि पूरी हो जाने के बाद भी रिपोर्ट पेश करना संभव ही नहीं था।
और विपक्ष के भी किसी सदस्य को शायद उस माहौल में यह स्मरण नहीं रहा कि वह सरकार का ध्यान आकर्षित करके रिपोर्ट सदन में पेश करने के लिए कहे। विधानसभा की कार्रवाई अब पुनः कब शुरू होगी, निकट भविष्य में शुरू होगी भी या नहीं, कोई कह नहीं सकता। इसी दशा में राजस्थान गैर सरकारी शैक्षिक संस्था विधेयक उन्नीस सौ छियासी का भविष्य भी अधर झूल में पड़ गया है। गैर सरकारी विद्यालयों के शिक्षक लंबे समय से अपनी सेवा शर्तों में सुधार के लिए आंदोलन कर रहे हैं। गैर सरकारी शिक्षकों की मांग केवल यह है कि उन्हें सरकार द्वारा निर्धारित वेतनमानों के अनुसार वेतन दिया जाए और अनुदानित शिक्षण <clears throat> संस्थाओं पर कोई ऐसा कानूनी नियंत्रण लगाया जाए जिससे शिक्षकों को तयशुदा निर्धारित वेतन पूरा मिल सके। शिक्षकों की यह मांग गैरवाजिब नहीं है और सरकार को इसे काफ़ी पहले मान लेना चाहिए था। राजस्थान एकमात्र ऐसा राज्य है जहाँ शिक्षण संस्थाओं पर नियंत्रण और निगरानी रखने के लिए कोई कानून नहीं है। राजस्थान शायद उन इने गिने राज्यों में से है जहाँ नब्बे प्रतिशत शिक्षा व्यवस्था सरकार के हाथ में है। इस तरह एक तरफ या जहाँ शिक्षा के क्षेत्र में गैर सरकारी उद्यम को बढ़ावा देने की ज़रूरत है, वहीं दूसरी तरफ इस बात पर भी नज़र रखने की आवश्यकता है कि शिक्षण संस्थाएँ कहीं उद्योगों की तरफ कुछ लोगों की तिजोरियाँ भरने और कुछ लोगों के शोषण का जरिया बनकर नहीं रह जाए। राज्य में गैर सरकारी स्तर पर इस समय चार तरह की शिक्षण संस्थाएँ चल रही हैं। एक वे हैं जिन्हें विभिन्न जाति ट्रस्ट चलाते हैं। दूसरी वे हैं जिन्हें कुछ संपन्न वर्ग के लोग अपने नाम के खातिर संचालित करते हैं। कुछ ऐसी शिक्षण संस्थाएँ हैं जिनका संचालन राजनीति से जुड़े लोगों के हाथ में है।
कुछ ऐसी हैं जो स्कूलों और कॉलेजों के कमज़ोर विद्यार्थियों के बल पर और विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए प्रशिक्षण प्रदान करने के नाम पर चलाती हैं। पहले तीन प्रकार की संस्थाओं पर तो भले ही थोड़ा बहुत शिक्षा विभाग का नियंत्रण हो, किंतु कमज़ोर विद्यार्थियों के नाम पर और प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए चलने वाली शिक्षण संस्थाएँ तो शिक्षा की दुकानें बन गई हैं। धन्यवाद।